हेलो दोस्तों मेरा नाम है सुमित आपका अपनी यूट्यूब कैनल रीडर वाइड़ बुल में स्वागत है आज की हमारी बुक है दा मॉंग फूर्डिस फरारी यानि एक सन्यासी जिसने अपनी संपत्ती बिज़ दी इस बुक के लेखक है रॉबिन सर्मा यह कथा है अपने प्रक्षादवकिल उसी भी आदालत में जमीन पर गिरह हुआ था वो इंसान जो अपने काम और सफलता के लिए मसूर थे जिनके सानों सौकत पर चर्चे होते थे आज वहीं इंसान जमीन पर चड़प रहे थे उनको अराम देने की सभी कोस्त से वर्थ लग रही थी और मैं बैट कर यही सोच रहा था नहीं आप ऐसे मर नहीं सकते जिस इंसान ने जिन्दगी अपने सर्थ पे जी हो जिसने अपना मुकदर खुद लिखा हो वह इंसान ऐसा नहीं मर सकता वो इनसान जिसने अपने हुनर काबलियत और कठोर परिसनम से यतनी सबलता और सौरत पाई ह वो इतनी असानी से नहीं मर सकता महान जूलियन मेंटल से मेरे तहलू का 17 साल प्राने है जब मैंने उनके दफ्टर में काम परना शुरू किया था धीरे धीरे हमारे संबन्द अच्छे होते गए सायद मैं उनको सबसे करीब से जानने लगा था यकिन नहीं हो रहा था कि यह वही जूलियन मेंटल है 17 साल पहले क्या तेज़ था उनकी आखों में मानो पूर दुनिया इन्हें पंदर पर करती हो हर चीज को अपने ही सर्तों पर करना या यूं कहूं कि हर परस्थित को अपने काबू में रखना इनकी आदत से सायद मुझे में भी कोई बात रही होगी कभी तो इतने सारे लोगों के बीच उन्होंने मुझे चुना एक मामूली सी लड़के को जिसका दूर दूर तक चलाके से कोई तालोग नहीं था हाँ बस ये कि मैं अपने बलबूते पर हावर्ड लोज स्कूल से पढ़कर आया था जूलियन के साथ काम करना मेरी कुछ नसीबी थी आप वो ये जानकर सायद हरानी हो जितनी सकती वो दुनिया को दिखाया करते थे उनके अंदर उतना ही नरम दिल एक बच्चा चुपा हुआ था जो भावग भी था और नादान भी लेकिन जो दुनियादारी की फिक्र से बंदा हुआ था उनका सांदार भव बगला या चमजबाती लाल लंकी फरारी के पीछे कुछ तो रहस था जो सब कुछ होते हुए भी उनके अंदर एक अजजीब सा अकेले अपन होने लगा था कुछ तो राज था जिनका असर उनके काम और विवार दोनों पर दिखने लगा था और सायद यही उनकी बेचेनी का कारान भी बन रही थी सायद दुनिया की इस भाग दोड़ में वो पीछे नहीं रहना चाहते थे तभी तो सहरत और कामयाबे की भूख उन्हें दिन बद दिन निगल रही थी यह तुम क्या कर रहे थे जूलियन सब कुछ तो था तुम्हारे पास फिर भी यह कैसी भूख थी तुम्हें क्या कुछ पाना चाहते थे क्या चाहिए था तुम्हें किस चीज की तुम्हें तलास थी आध्युमर के होके भी वो बुजरुग लग रहे थे एक गहरी धकान उनके चेहरे पर हमेशा कायम थी और साथ ही वो हसना भी भूलने लगे थे मुझे आज भी याद है जब वो मुझे से अपने खाली पन के सिकाथ करते थे वो कहते थे कि अब वो वकालत से उप चुके हैं आज दिल का दोरा पढ़ने से वही महान इंसान जमेन पर गिरे हुए थे जैसे मानो की प्रकरती ने उन्हें जिंदगी के असली मायनों से मिला दिया हो दूसरों के लिए जीना यही वज़ा थी जो कि नौजवान जूलियन ने वकिल बनने का सपना देखा था पर अब यह वज़ा कहीं गुम हो गई थी इस खाली पन के पीछे एक गहरी कहानी थी कुछ लोगों ने मुझे बताया था कि मेरे दाखिले से पहले फर मैं जूलियन के साथ एक बड़ी घटना घटी थी जिसने उनकी जिंदी बैल दी तब मुझे यह दिवारे पर्दों से मजबूत मौलुम पड़ी इस राज से मैं अब तक अंजान था कोई भी उस बात का जिक्र नहीं करता जिसने जूलियन से उनका जमीर शीन लिया मुझे जानना था कि उस रोज जूलियन साथ ऐसा क्या हुआ था जिसने मेरे सबसे अच्छे दोस्त की यह हलत की और आज मेरे ही सामने जूलेन पड़े हुए थे और मैं हमें ऐसा की तरह कुछ नहीं कर सका